नमस्कार, हेलो एवरीवन। आज हम कुछ ऐसे पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे जो आपकी लीवर डिजीज़ को बढ़ाता है, तो आपको वो अवॉइड करना है और उस चीज़ पे ध्यान देना है। जैसे शरीर में कई सारी बीमारी होती है जिसके कारण आपके लीवर ही नहीं बाकी और भी ऑर्गन अफेक्टेड होते हैं, तो उस पर आपको ध्यान देना है। सबसे पहला है आपका शुगर का होना। शुगर अगर आपकी बॉडी में ज़्यादा बढ़ जाता है तो वो आपके प्रॉपर डिजीज़ को हील नहीं होने देता है और उसको aggravate करता है। तो अगर आपको शुगर के आप पेशेंट हैं और साथ में आपको लीवर डिजीज़ है तो सबसे पहले आपको अपना शुगर कंट्रोल करना है और जैसे आप ज़्यादा मीठा का प्रयोग कर रहे हैं उसको आपको अवॉइड करना है। अब इसका क्या इफ़ेक्ट होता है कि मैं आपको बोल रही हूँ कि शुगर अगर बढ़ जाता है बॉडी में, वो आपको क्यों आपकी डिजीज़ को ठीक नहीं होने देता। जब शुगर के लेवल आपके बॉडी में इंक्रीज़ हो जाते हैं तो वहाँ पे आपकी रिकवरी रुक जाती है, किसी भी सेल्स को वो ग्रो नहीं करने देता है। और प्लस शुगर बढ़ने से आपकी बॉडी की जो arteries हैं वो भी ब्लॉक हो सकती है, वहाँ पे सर्कुलेशन भी डिस्टर्ब हो सकती है। और कई सारे ऐसे कारण होते हैं शुगर की वजह से जो चीज़ों को हील नहीं होने देती है, तो इस पर आपको ध्यान रखना है। आपको अपनी diabetes कंट्रोल में रखनी है और आपको अपनी डाइट पर ध्यान देना है जिससे आपका शुगर लेवल कंट्रोल रह सके। सेकंड है हाइपरटेंशन। जब आपका बीपी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है तो जो ब्लड फ्लो होता है उसका इम्पैक्ट डायरेक्टली आपके ऑर्गन्स पे पड़ता है। उसका इफेक्ट आपके लीवर पे ही नहीं बल्कि आपकी किडनी पे, आपके हार्ट पे इम्पैक्ट ज़्यादा पड़ता है, जिसकी वजह से हाई सर्कुलेशन की वजह से आपकी arteries ओवरफ्लो हो जाती है और जो आपके ब्लड फ्लो है वो नॉर्मल नहीं रहता है। तो इससे कई सारी प्रॉब्लम आपको झेलनी पड़ सकती है, तो अपने हाइपरटेंशन पे आप ध्यान रखिए। तीसरी जो दिक्कत है, जैसे कई सारी प्रॉब्लम जैसे आपकी डाइटरी फैक्टर या आपकी day to day life sedentary factor, इसमें भी आपके लीवर डिजीज़ को बढ़ावा मिलता है, तो इन पे आपको ध्यान रखना है। जैसे आप डेली बाहर की चीज़ें खाते हैं, डेली अल्कोहल का इंटेक करना, पानी का इंटेक ना करना, डेली एक्सरसाइज नहीं करना, तो उससे आप को कई सारी ऐसी बीमारियां आती हैं जैसे स्ट्रेस, मेंटली और फिजिकली आप ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं तो आपके ऑर्गन पे इफेक्ट डालेगा। आपकी लीवर डिजीज़ है जैसे फैटी लीवर डिजीज़ है उसको बढ़ावे में हेल्प करेगा। तो इन सब चीज़ों पे आपको ध्यान रखना है। बाहर की आप चीज़ें लेते हैं लेकिन आपको साथ में अपनी अच्छी डाइट भी लेनी है, ग्रीन वेजिटेबल्स का भी इंटेक करना है और बाहर की जो आप चीज़ें खा रहे हैं, ऑयली फूड खा रहे हैं, उसको आप अवॉइड करिए और धीरे धीरे कम कर दीजिए। डेली जूसेस का इंटेक करिए। अगर आप डेली बाहर की चीज़ें खा रहे हैं जैसे पैक्ड फूड खाते हैं, कार्बन ड्रिंक्स लेते हैं, उसको आप अवॉइड करिए। फोर्थ जो है, जैसे फीमेल्स में पीसीओएस होता है तो इसकी वजह से भी लीवर डिजीज़ में बढ़ावा मिलता है। इसमें क्या होता है, आपके हार्मोन टोटली इम्बैलेंस हो जाते हैं और आपके जो हार्मोन इम्बैलेंस के करके आपके इसमें लीवर पे भी इफ़ेक्ट पड़ता है। कई सारे ऐसे पेशेंट होते हैं जो कोरिलेट होते हैं, उनका पीसीओएस भी है, साथ में उनको कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ा हुआ है, साथ में उनको थायराइड भी है और लीवर प्रॉब्लम भी है। तो ये ऐसा माना जाता है जब आपके हार्मोन इम्बैलेंस हो जाते हैं तो आपके कई सारे ऑर्गन पे भी इम्पैक्ट पड़ता है, तो इस पे भी आपको ध्यान रखना है। नॉर्मल आपकी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो नॉर्मल होनी चाहिए। डेली आप एक्सरसाइज करिए, लोअर एब्डोमेन की जो मसल्स है वो फ्लेक्स रहेंगी। डेली अपना एक्सरसाइज करिए, इससे आपका जो ओवरवेट है वो भी कम होगा, बॉडी भी हेल्दी रहेगी। ये मोस्टली था फीमेल्स के लिए, इन पे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है जो मेन प्रॉब्लम है वो है कोलेस्ट्रॉल का बढ़ना। कोलेस्ट्रॉल आपको कई चीज़ों में इम्पैक्ट डालता है। एक तो आपके जो फैट सेल्स इकट्ठा होते हैं लीवर में उसमें भी बढ़ावा देता है। सेकंड, आपके हार्ट पे भी बढ़ावा देता है, जो आपकी हार्ट मसल्स हैं उनमें भी ब्लॉकेज का कारण कोलेस्ट्रॉल ही बनता है। ये आपकी सर्कुलेशन को डिस्टर्ब कर देता है। जो arteries में जो कोलेस्ट्रॉल इकट्ठा होता है, बैड कोलेस्ट्रॉल, वो भी आपके ब्लड फ्लो को भी रोक देता है। साथ में आपके जो फैट इकट्ठा हुए हैं उनमें भी ज़्यादा इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाता है, जिसके कारण आपको फैटी लीवर की प्रॉब्लम आती है। इस पे आपको ध्यान देना है, आपको गुड कोलेस्ट्रॉल वाली डाइट इंटेक करनी है, बैड कोलेस्ट्रॉल वाली डाइट आपको अवॉइड करनी है। मैंने कोलेस्ट्रॉल डाइट के बारे में कई सारी ऐसी वीडियो बनाई हैं जिसका लिंक हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप चेक कर सकते हैं। तो अपने कोलेस्ट्रॉल लेवल पर ध्यान रखिए। और ऐसी कई सारी बीमारियां होती हैं जैसे एंटीबायोटिक्स ले ली बिना डॉक्टर के सलाह के, या फिर आपको पेन हो रहा है, हेडेक हो रहा है, तो हर चीज़ के लिए आपको टैबलेट खानी है। इसका भी इम्पैक्ट आपके लीवर पे पड़ सकता है, क्योंकि सबसे पहले जो एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है वो लीवर ही करता है। तो कई मेडिसिन्स की वजह से भी आपको लीवर प्रॉब्लम आ सकती है। तो इन सबको चीज़ों को आपको ध्यान में रखनी है। साथ में अपनी डाइट पर ध्यान रखना है। डेली पानी का इंटेक करिए, हर एक घंटे में आप पानी लीजिए। खाना खाने के एक घंटे बाद पानी का इंटेक करिए, लेकिन खाने के दौरान पानी का इंटेक नहीं करिए। तो इन सब चीज़ों पे आप ध्यान रखना है। अगर कोई भी ऐसी प्रॉब्लम आपको आ रही है, हमारे नीचे दिए नंबर पे आप कांटेक्ट करें, हमारे डॉक्टर से सलाह लें, हमारी टीम से आप अपनी रिपोर्ट शेयर कर सकते हैं, हम आपको आपकी प्रॉब्लम का राइट सॉल्यूशन देंगे। इसी के साथ साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।